हेलो नमस्ते, आज का टॉपिक है Aristozyme syrup and Unienzyme syrup. In syrup में से कौन सा सिरप बेस्ट है पेट की समस्याओं को दूर करने के लिए, जैसे कि एसिड एंड गैस की समस्या, अपचन की समस्या, अपचन के कारण भूख कम लगता है और पेट फूलता है, और एसिड एंड गैस के कारण पेट में दर्द और चेस्ट में जलन, इस टाइप की समस्याओं को दूर करने के लिए कौन सा सिरप बेस्ट है इसके बारे में जानेंगे। और इनमें से कौन सा सिरप बच्चों के लिए सेफ है और प्रेग्नेंट फीमेल के लिए कौन सा सिरप सेफ है इसके बारे में जानेंगे। और हम इस वीडियो में इन दोनों सिरप के ड्रग कॉम्बिनेशन या इंग्रेडिएंट के बारे में जानेंगे और इन दोनों सिरप का उपयोग किन किन प्रकार की हेल्थ प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इन सिरप का उपयोग करते हैं इसके बारे में जानेंगे। और इन दोनों सिरप के डोज कितना लेना चाहिए और कब लेना चाहिए इसके बारे में जानेंगे। और इन दोनों सिरप से क्या क्या साइड इफेक्ट, क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है इसके बारे में जानेंगे। और हमें इस सिरप को लेने के टाइम क्या प्रिवेंशन, क्या सावधानी रखनी चाहिए इसके बारे में जानेंगे। आपने पहली बार चैनल विजिट किया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलो इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि Aristozyme syrup and Unienzyme syrup दोनों डाइजेस्टिव एंजाइम सिरप है और दोनों एंटीबैक्टीरियल ड्रग है। सबसे पहले हम Aristozyme syrup के बारे में जानते हैं। प्रोडक्ट informatio. Aristozyme syrup का मैन्युफैक्चरिंग एरिस्टो कंपनी करती है। यह एलोपैथिक सिरप है। इसकी M R P two hundred M L की बॉटल की एम आर पी होती है वन थर्टी सिक्स रुपीज़ और बच्चों के लिए पंद्रह एम एल की बॉटल भी आती है। इसका फ्लेवर होता है पाइनएप्पल फ्लेवर। Aristozyme syrup का उपयोग किन किन प्रकार के हेल्थ प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग करते हैं इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहला और सबसे मुख्य है अपचन की समस्या, इनडाइजेशन की समस्या को दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, या एसिड एंड गैस की समस्या को दूर करने के लिए उपयोग किया जाता है। और एसिड एंड गैस की समस्या के कारण पेट में जलन, पेट में दर्द, पेट में मरोड़ और चेस्ट में जलन, इन सब समस्याओं को दूर करने के लिए भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है। और और पेट में फूलन और या पेट में बहुत अधिक गैस है इसको भी दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। और भूख कम लगती है तो भूख को बढ़ाने के लिए भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है। और पेट का साइज़ कम करने के लिए भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है। और इस सिरप का मुख्य कारण है भोजन को सही ढंग से पचने में ये सिरप मुख्य भूमिका निभाता है या भोजन को पचने में मदद करता है। Aristozyme syrup के मुख्य यूज़ हैं। अब हम Aristozyme syrup के डोज के बारे में जानते हैं। इस सिरप के डोज को एज, सेक्स, बॉडी वेट और हेल्थ प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग इस सिरप के डोज को डिसाइड किया जाता है। हम इस वीडियो में जनरल डोज के बारे में जानते हैं। एडल्ट पर्सन को सुबह शाम चार चार एम एल लेना चाहिए और बच्चों को जो तीन साल से आठ साल के बीच में बच्चे हैं उन्हें एक से दो एम एल पिलाना चाहिए सुबह शाम। Aristozyme syrup के साइड इफेक्ट और प्रिवेंशन के बारे में वीडियो के लास्ट में जानेंगे। सेकेंड है Unienzyme syrup. इसके प्रोडक्ट informatio के बारे में जानते हैं। टू हंड्रेड एम एल की बॉटल की एम आर पी होती है वन फिफ्टी फोर रुपीज़। इस सिरप की मैन्युफैक्चरिंग टोरेंट फार्मा मैन्युफैक्चरिंग करती है इस सिरप की।
और इसका फ्लेवर पाइनएप्पल फ्लेवर है। Unienzyme syrup का उपयोग डॉक्टर किन किन प्रकार के हेल्थ प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग करते हैं, इसके बारे में जानते हैं। सबसे पहले जो भी व्यक्ति पतला दुबला है, जिनके भूख कम लगती है, उनके भूख को बढ़ाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। उनके बॉडी का वेट बढ़ाने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। सही ढंग से भोजन पचेगा तो आपके बॉडी में विटामिन, मिनरल, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट सबकी पूर्ति तेज़ी से होगी, इसलिए इस सिरप का उपयोग बहुत अधिक भोजन को डाइजेस्ट करने में इस सिरप का उपयोग किया जाता है। और एसिडिटी गैस की समस्या को दूर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, या पेट में जलन, पेट में मरोड़ या पेट में दर्द को दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। और चेस्ट में पेन हो रही है, गैस के कारण चेस्ट में पेन होता है या जलन देती है, उसको भी दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। पेट से जुड़ी कई प्रकार की समस्या, जैसे कि कम भोजन खाने के बाद भी हमें उल्टी जैसा लगता है या बहुत अधिक डकार आता है, इन सब समस्याओं को दूर करने के लिए भी इस सिरप का उपयोग किया जाता है। Unienzyme syrup के डोज के बारे में जानते हैं। इस सिरप को चौबीस आवर्स में एडल्ट पर्सन चार चार एम एल लेते हैं और बच्चे तीन साल से आठ साल के बच्चे एक से दो एम एल ले सकते हैं। Unienzyme syrup और Aristozyme syrup के साइड इफेक्ट और प्रिवेंशन के बारे में वीडियो के लास्ट में जानेंगे। Aristozyme syrup और Unienzyme syrup दोनों के ड्रग कॉम्बिनेशन या इंग्रेडिएंट सेम ही होते हैं, इसी कारण दोनों सिरप का उपयोग सेम ही हेल्थ प्रॉब्लम को दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग किया जाता है। इसलिए इन दोनों सिरप का उपयोग जो भी हेल्थ प्रॉब्लम जैसे कि पेट से जुड़ी किसी प्रकार की समस्या को दूर करने के लिए इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। बट इन दोनों सिरप में से कौन सा सिरप बेस्ट है इसके बारे में जानते हैं। इन दोनों में से बेस्ट सिरप है Unienzyme syrup सिर्फ एडल्ट पर्सन के लिए और बच्चों के लिए Aristozyme syrup. इन दोनों सिरप के साइड इफेक्ट बारे में जानते हैं। इन सिरप को अधिक लेने के कारण या एलर्जी होने के कारण इन सिरप से बॉडी में खुजली, जलन, रेडनेस आ जाना, बहुत अधिक पसीना निकलना या यूरिन पीला पड़ना या इस टाइप के साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं। और इन दोनों सिरप को लेने के टाइम क्या प्रिवेंशन, क्या सावधानी रखनी चाहिए, इसके बारे में जानते हैं। कभी भी इस सिरप को अपने एडवाइस से या किसी अदर पर्सन के बोलने पे इस सिरप को न लें। हमेशा इन सिरप का उपयोग हमेशा डॉक्टर की सलाह से लें, क्योंकि आपकी हेल्थ प्रॉब्लम के अकॉर्डिंग उनमें से इनमें से कौन सा सिरप बेस्ट है इसके बारे में आपके डॉक्टर ही बता सकते हैं। ये वीडियो नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Wish for the good health. Thank you my friend.